आज तक पर हमारे साथ खास बातचीत में जुड़ रही हैं सुप्रिया सुले, एनसीपी की वरिष्ठ नेता। सुप्रिया जी, आज तक में बहुत बहुत स्वागत। सबसे बड़ी बात, एक नए फॉर्मेशन का गठन हुआ है और कहते हैं कि महाराष्ट्र से विंड्स ऑफ चेंज ब्लो करती हैं, सरकार बन गई है और आप कोशिश ये होगी कि सरकार सही रास्ते पे चले। क्या उम्मीद है कि लंबी पारी खेलेगी महाराष्ट्र की ये नई सरकार?
हाँ बिल्कुल, ऑब्वियसली।
उम्मीद है आपको?
उम्मीद नहीं, विश्वास है।
जिस तरह से ये फॉर्मेशन हुआ है तो आ, कई चर्चा जोरों पर है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चुनौती दी है, बीजेपी का जो विजय रथ है उसको रोका है, वो महाराष्ट्र का जो पूरा बीजेपी का एक तरह से की सत्ता थी वो गायब हो गई है। तो आपको लगता है कि ये बदलाव की सुगबुगाहट है?
मैं ऐसा बिल्कुल नहीं सोचती। मेरे ख्याल से हर पार्टी मेहनत करती है और लोगों को जाके लोगों, लोग जिनको विश्वास लोगों का होता है उसमें लोग देते हैं और जो चुन के आए उन्होंने देश की सेवा में काम करना है। तो मैं किसी की हार या जीत इसी में नहीं पड़ती। जिन पे जिम्मेदारी आती है उस पे उन लोगों ने अपने देश और राज्य की सेवा करना, इसीलिए लोगों ने हमको चुन के दिया है और कम करते रहेंगे।
पवार साहब की भूमिका की बहुत चर्चा है कि एक जो नई राजनीति के नए चाणक्य के रूप में लगातार सोशल मीडिया में भी इसकी खूब चर्चा हुई। I it's an obvious question, गर्व महसूस होता होगा आपको एक पिता के तौर पे और एक आपके बॉस भी है?
नहीं, मेरे ख्याल से मीडिया में आज आ रहा है, मैं तो उनकी राजनीति पचास साल से देखती आ रही हूँ और मेरे ख्याल से ऐसा अब पचास साल से वो आज राज, राजनीति में है और मेरे ख्याल से हमेशा लोगों का जो विश्वास उन्होंने पाया है, लोग हमारे अच्छे बुरे वक्त में हमारे साथ खड़े रहे, मैं उसको ज़्यादा महत्व देती हूँ।
जी, एक दौर ऐसा था जब क्लियर नहीं था कि सरकार बनेगी, आपके दादा अजित पवार दूसरे कैंप में चले गए थे, उस समय टेंशन में थे शरद पवार साहब?
चीजें होती रहती है लाइफ में, हर एक के लाइफ में ऐसे चढ़ाव और उतार आते हैं, इट्स अ पार्ट ऑफ लाइफ।
क्योंकि घर के घर का ही कोई शख्स गया था, आपके ही भाई गए थे, आपने भी ट्वीट करके मतलब परिवार में जिस तरह का बिखराव था, टेंस मोमेंट था उस समय, क्या सीखा आपने अपने पिता से?
सिर्फ इतना तो मेरे इसी क्राइसिस में नहीं, हमारे लाइफ, हर एक के लाइफ में अच्छे बुरे दिन सब के आते हैं, उसमें कोई हम कोई अलग नहीं उसमें सिर्फ हमारी पब्लिसिटी होती है इसलिए अलग थोड़ा सा लगता है। लेकिन मेरे ख्याल से जो शांति मेरे फादर और मदर ने दोनों ने दिखाई, तो कभी भी कोई भी क्राइसिस अच्छा हो या बुरा हो, एक्सट्रीम इमोशंस नहीं दिखाने चाहिए या ना करने चाहिए, क्योंकि अपना रैशनल थिंकिंग हिल जाता है। तो जब काम रहे, फोकस रहे और अपने मन में और दिल में साफ हो दिल, तो मुझे नहीं लगता कोई चिंता की बात है।
प्रधानमंत्री के साथ शरद पवार साहब के बहुत अच्छे संबंध हैं, जब वो गुजरात के मुख्यमंत्री भी थे उस दौरान भी ये मतलब उनके संबंध बहुत अच्छे रहे।
एक मुलाकात भी हुई थी, हम लोग ने पार्लियामेंट में कवर की, उस समय बहुत कयास लगाई जा रही थी। पवार साहब ने एक इंटरव्यू में भी बोला कि उनको एक ऑफर मिला था प्रधानमंत्री से।
मेरे ख्याल से हमारी जो हम पे जो महाराष्ट्र की राजनीति के संस्कार है, हम हर पार्टी के लोगों से हमेशा अच्छे रिश्ते रखते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ कोई विरोधक नहीं है, ये विचारों की लड़ाई है, ये वैयक्तिक पर्सनल लड़ाई है नहीं। और महाराष्ट्र का कल्चर रहा है, संस्कार सब पे रहे कि हम सब हमेशा दिन भर में कितने भी एक दूसरे पे टीका टिप्पणी करें, ये पॉलिसी का अंतर है, ये पर्सनल कोई नहीं। तो हमारे सबके बहुत अच्छे रिश्ते रखते हैं।
प्रधानमंत्री ने एक ऑफर भी किया था पवार साहब को, उसमें आपको भी कैबिनेट मंत्री।
एक तो उस मीटिंग उस मीटिंग में तो मैं थी नहीं, और दो बड़े लोग जब बात करते हैं तो उस पर टीका टिप, टिप्पणी करना मुझे योग्य नहीं लगता। लेकिन मैं माननीय प्रधानमंत्री जी की तहे दिल से आभारी हूँ कि उन्होंने जो विश्वास एनसीपी पे दिखाया है, ये इन माननीय प्रधानमंत्री जी का बड़प्पन है कि इन्होंने ये बात छेड़ी।
पर उस समय क्योंकि शिवसेना के साथ आप लोग गए हैं, तो उस समय एक बारी पवार साहब ने जिक्र किया आपसे कि शायद हम लोग बीजेपी के साथ भी जा सकते हैं, जो ऑफर उन्होंने किया था, और शायद ज्यादा स्थिर होता, ऐसी भी कयासबाजी पवार साहब ने मना कर दिया प्रधानमंत्री को।
ऐसी कोई नहीं, नहीं ऐसी कोई बात नहीं, ऐसी कोई बात नहीं हो सकती। कल तो इंटरव्यू ने उन्होंने बोला है, और मुझे नहीं लगता पवार साहब को एक स्पोक्स पर्सन की जरूरत है, वो खुद गंभीर है बोलने की।
जी जी। एक और सवाल पूछूंगी, आप महाराष्ट्र की राजनीति और वहां की उदारता की बात करती हैं। फडणवीस साहब ने अलग अलग टिप्पणियां की पवार साहब के बारे में, एक्सपायरी डेट की उनकी बात की और बोला तीन पहिए की सरकार है, ज्यादा समय नहीं चल पाएगी।
ठीक है, उनको बोलने का अधिकार है, और हमारी और उनकी सरकार में यही तो अंतर है।
जी।
हम किसी का आवाज दबाने की चीज कहीं नहीं रखते। आज वो विरोध में है, उनका मान सम्मान हमारी सरकार से पूरी तरफ से होगा।
प्रधानमंत्री से रिश्तों में खटास इस वजह से क्योंकि क्योंकि पवार साहब के पुराने रिश्ते हैं, तो क्या
तो क्या हुआ, अगर किसी को आप आपकी माँ को या फैमिली में या दोस्त को ना बोले तो कटुता थोड़ी आती है।
जी।
As a matter of fact वो सच्चाई।